अल्ट्रा भक्ती चैनल पर आपका स्वागत है और नए वीडियोज के लिए सब्सक्राइब करें और बेल वाले बटन को दबाना न भुलें शिव पुत्र के वद्ध की घुष्णा करता है देवी पार्वती की मना स्थिती को देखकर भगवान शिव ने शिव गणों को नक्षत्र लोक भेज कर कार्थि के को कैलाश आमंत्रित करने का निश्चे किया और इसी कारे के हेत्व महादेव समाधी स्थर पर प्रकट हुए प्रिय नंदी प्रिय शिव गणों आज हम तुम एक अत्यनत शुप समाचार सुनाने के चुक है देवाधी देव महादेव भगवान शिव शंकर की ये प्रभू आपने शुप समाचार का संगेत देकर हमारा हर्ष दुगना कर दिया है स्वामी हमारा मन शुप समाचार सुनने को आतुर हो रहा है गणाधक्ष नंदी महराज अब दिव्य शुपुत्र का शीग रही कैलाश पर परम पावन आधमन होगा शुपुत्र को अपने साथ लेकर कृतिकाओं के नक्षत्र लोग जाओ हम तुम्हें वहां पहुंशने की दिव्य शक्ति प्रदान करते हैं शिव पूत्र की? ये! शिव पूत्र कुमार कार्ट के की? ये! प्रभू शिव पूत्र ने कब और कहा जन लिया? शिव के अंस्त जनमा नंदी उसको भी पता नहीं चला भोलेनार या आपने शुब समाचार हमको पहले क्यों नहीं बताया? समय से पूर्व कोई कार्य पूर्ण नहीं होता नंदी महराज जब तक शूपुत्र कार्थिके दस वर्ष के आयू पूर्ण नहीं कर लेता तब तक उसका नक्षत्र लोग से बाहर आना संभव ही नहीं था रभु क्या हमारा राजकुमार दस वर्शका हो चुका है। नन्दी महराज उसे राजकुमार नहीं, केवल कुमार कहू है। कुमार कार्थिके, हम योगी और वैरागी हम, राजा कैसे हो सकते हैं। योग और वेराग्य के मूर्ति मां आदर्श भगवान भोले नाथ आप किसने चाया पाकर हमारा जन्द सफल हो गया स्वामी आप शीक रहे शिवगणों को कृतिकाओं के नक्षत्र लोग प्रस्थान करने का आदेश दे हैं मेरा मन अपने पुत्र को देखने के लिए अधीर हो रहा है आप निश्चिंत रही माता हम एक शन भी विलम नहीं करेंगे भगवान भोले नाथ की आग्या से हम अभी कुमारकार्थी के को लेकर आते हैं कुमारकार्थी के की अभवान भोले नाथ तथा माता पार्वती एवं कुमारकार्थी के की अभवान नारायन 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 ने इस जगत में माता का हिर्दे अमरित कुंड के अमरित जल से बनाया है आप सभी ने कुमारकार्थी के को जो प्रेम एवं ममता प्रदान की है उसे इस जगत में सदा सदा ही यात किया जाएगा आपकी प्रशंसा में ना तो मेरी वानी समर्थ है और ना ही मेरे शब्द परियाप्त है इसमें नई और अनोखी बात क्या है देवर्शी माता तो सदा से ही पुत्र प्रेम में अपना सर्वस्वत्याग करती आई है हाँ अब वो समय आ गया है जब माताएं अपने पुत्र प्रेम में सर्वस्वत्याग करने को तयार हो जाती है आपका अभिप्राय क्या है देवर्शी मेरा अभिप्राय सुनने से पूर्व आपको अपने मन को कठोर बना रहा होगा देवी आप हमारा मन कठोर करना क्यों च किन्तु आप उसे सुन नहीं पाएंगे केवल इतना जालने कि सुख और दुख परिवर्तन्शील होते हैं जिस प्रकार दुख अधिक दिन तक नहीं रहता उसी प्रकार सुख भी समय पाकर बिना हट किये हुए आपकी जीवन से चला जाता है तो आप अब यह कहना चाहते हैं कि हमारे जीवन से सुख चला जाएगा कार्तिके के यहां से चले जाने का यही अर्थ होता है कार्तिके चला जाएगा हमें छोड़कर चला जाएगा कार्तिके हम नहीं जी सकती कार्तिके कि बिना हमें छोड़कर जाएगा कहां कार्तिके कहां चला जाएगा ना रायन ना रा यह सत्य कटू कटोर ही नहीं अप ही तो यह लूप कल्यान कारी भी बहा है तो सुनो तो इस में किसका कल्यान हुआ है नाजा अरए सहरे जगत का इन कि सिपुत्र कुमार कार्तिके का और यह वह कमार कार्थिके को शिब लोग जाना ही होगा हम कार्तिके के बिना नहीं रह सकते नहीं नहीं हम इसको नहीं चाले देंगे हाँ हम आंप इसके बिना हमारा जीवन छुन्ने हो जायेगा देवियो के देवियो भावी को कौन टाल सकता है MR, शिव लोक से शिवधूत कि सी बी शचल मोचल, कि रखते है कि दिन्हाए उता है शी शjor कुन Deck seg उपनीके कि शी श्याओप कुंहर करते कि शी श 어ति óakप क।मार करते कि के दिसरे, शी श्याओं शी शी शुish시다 सब्सकर करते कि कर दो तार का सुरका अभी अंत नहीं हुआ है और वो शिपुत्र का भोट चत्रु है यदि उसे ग्याथ हो गया कि आप शिपुत्र को लेने जा रहे हैं तो वो आपके मार्ग में बाधा खड़ी कर सकता है देवर्शी इस संसार में सारी बाधाओं का निवारण भगवान भोले ना का नाम सभर्ण करने से हो जाता तुपल हम तार का सुरस भेवा ना अरायन नन्दी महाराजी क्या शिप क्रिपा के कारण सुयम ही बाधा को अंत्रित करना हुचित है हम किसी बाधा को नंदी महाराज शक्ति को भी विजय पाने के लिए युकती की अवश्यक्ता होती है शिवांश से जन में आप को देखकर ही शक्ति का अनुमान लग जाता है किन्तु क्या डेवर्शी ना रायन ना रायन अपना नहीं तो कुमार कार्त के का लालन पालन करने वाली उन कृतिकाओं के विशे में तो तनिक सोचे अर्थात अर्थात तार का सुरूपी बाधा ने कुमार के वहां से आने के पश्चात उन कृतिकाओं को पीडित करना प्रारम कर दिया तो देवर्श तार का सुर्प कृतिका माताओं को पीडि जब करेगा जब वो जिवित रहेगा उसका आंत तो शिपुत्र के हाथों निश्चित है ना रायन ना रायन तुम समझते क्यों नहीं शिपगड़ो स्वयम ही बादा को अमंत्रित ना करो अभी ये जय जय कार नक्षत लोक में जाक क्या देवर्शी है हमने तुम्हें इस संसार की समस्त विद्याइं सिखा दी है अब तुम हमें उनका प्रदर्शन करके दिखाओ हाँ पुत्र तुम्हारा प्रदर्शन देखकर हम प्रसन्य हो जाएंगी वैसे तो तुम्हें देखकर हमारे मन सदा अनंदित रहता है गंगा मैयाने हमारे उपर हम कृटिकाओं के उपर महान क्रिपा की है कि जो तुम जैसा पूट्र हमें प्रदान किया है अब सबकी आगया का पालन करना मेरा धर्म और करतव्य भी है किन्तू किन्तु क्या पुत्र माता आप तो बली प्रिया है हाँ पुत्र युद्ध विद्या में तुम्हारे अस्त्र शस्त्र के प्रयोग कौशल्य को देख कर हम स्वयम चकित रह जाती हैं हमें ऐसा प्रतीत होता है कि इस संसार की कोई अज्याप महाशक्ती तुम्हें युद्ध विद्या प्रदान कर रही है नहीं माता नहीं, मुझे युद्विद्या आपकी अतिरिक और किसी से प्राप नहीं हुई मैं जो कुछ भी जानता हूँ, सब आपकी कृपा का ही परिणाम है किन्तु पुत्र, तुम्हारी युद्विद्या हमारी युद्विद्या से अधिक है माता आप मुझे प्रसं करने के लिए मेरी प्रसंसा कर रही है ना पुत्र तुम्हें प्रसं रखना तो हमारे जीवन का एक मात्र उद्देश्य है तुम्हारे आगमन से हम ही नहीं नक्षत्र लोग का पूरा वातावरन भी आनंदित हो गया है पुत्र हम तुम्हारी विद्याओं का प्रदर्शन देखने को उच्छुक हैं माता श्यस्त्र विद्या का प्रदर्शन तो मैं युद भूमी में शत्रो के सन्मुखी कर सकता हूँ ना तो क्या तुम्हारे युद कौशल की प्रतिभा देखने से हम वंचित रह जाएंगी नहीं माता मैं आप सबको वच्चन देता हूँ कि जो दिव्य युद विद्याएं मैंने आप सबसे प्राप्त की है उनका प्रदर्शन मैं समय आने पर अवश्य करूंगा प्रदर्शन तो मेरा होगा किन्तु विजय आपकी होगी अर्थात अर्थात माता ये शिक्षा तो आपने ही मुझे दी है ना शिश्य जब भी कोई कार्यस सफल करता है तो वास्तविक सफलता उसके गुरु की होती है ना सुन्दर अती सुन्दर विद्या को ग्रहन करने की तुम्हारी शक्ती अद्बूत है पुत्र श्रीज़नेश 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 माता ये शिक्षा तो आपने ही मुझे दी है ना शिश्य जब भी कोई कार्यस सफल करता है तो वास्तविक सफलता उसके गुरु की होती है ना सुन्दर अती सुन्दर विद्या को ग्रहन करने की तुम्हारी शक्ती अद्बूत है पुत्र पुत्र तुम्हारी प्रसन्दता से ही हम प्रसन्द है यदि संसार के कल्यान के लिए तुम शस्त्र उठाने का निश्चे कर चुके हो तो इससे श्रेष्ट निश्चे और कोई होई नहीं सकता भगवान भोले नात एवं कुमार कार्थि के की जैक कृति का माताओ हम भगवान भोले नात के सेवक शिवगण है हम उन्हीं की आज्या से नक्षत्र लोक में प्रकट हुए है आप सभी शिवगणों का अजिवान नक्षत्र लोक में स्वागत है कहिए हम आपकी क्या सेवा कर सकते हैं देवियों हम भगवान भोले नात के आज्या से कुमार कार्थि के को उनके माता पिता के समीव कहला ले जाने के लिए आए है कि नहीं हम अपने पूत्र को नहीं ले जाने देंगे कुमार कार्तिके के माता और पिता हम ही हैं हमने ही इसे माता कस्ने और पिता का संग्रक्षन दिया है यदि आप इसी अशुब विचार के साथ नक्षत्र लोग पधारे हैं तो यहां से लौट जाएं किसा लोगों ने हम इस अशुब विचार को सुनने के जुख नहीं है जाएं लौट जाएं यहां से कि मार्ष लाहमारा पुत्र ही नहीं हमारे जीवन का आधार है हम उसके बिना अपने जीवन की कलपना भी नहीं कर सकती हग्वान शीव और माता पारवती हमारे आराध्ये हैं किन्तों वो हमारे जीवन को संकट में नहीं धखेल सकते। हम आपका प्रस्ताव अस्विकार करते हैं हमारा समय व्यर्थ न करें। जाए लौट जाए यहां से। कृतिका माताओ आपका पुत्र कुमार वास्तों में शिव पुत्र है शिव लीला के कारण कुमार कार्थी के को अपनी आयू के दस वर्ष शिव और पारवती से दूर रहना पड़ा अब वो समय आ गया है जब माता पिता से उसके प्रिय पुत्र का मिलन होगा कौन है शिव पारवती और उन्होंने मुझे क्यों बुलाया है मैं अपनी माताओं से दूर होने का उत्सुक नहीं हूँ किन्तु न जाने क्यों शिव का नाम सुनने से मेरे मन में स्ने का दीपक जगमगाने लगा है कुमार इसका कारण ये है कि आप शिव पुत्र हैं आपका नक्षत्र लोग में निवास का समय पूर्ण हो चुका है आपको कैलाश चलना ही होगा असंभव कार्थिके शिव पुत्र नहीं हमारा पुत्र है हम किसी भी मुल्य पर अपने पुत्र को यहां से नहीं जाने देंगे केहदे श्रीव पार्वती से कि गुमार हमसे अलग नहीं हो सकता कि शिवकार्द है संसार का कresh्रार करना मैं हमारा पुत्र उंसे चीनकर हमारा सर्वनाष proposition करना चाहते हैं मात आओ आप बात को अन्यथा रूप दे रही हैं आप इसे अन्यथा ही समझझ ले कुमार हमारा है हमारा ही रहेगा हम इससे अपने से करने की कलपना भी नहीं कर सकती उचित यही होगा कि आप शेग्रहिन अच्छत्र लोग से प्रस्थान करें कर शेखना करें यहाँ कि अच्छत्र हो दोगा हो थाना कर दो यहाँ हो अच्छत्र ब्राळना कर दोंगना इसतर्ब यहाँ जाल शेफ्रें धुझत्र हो BEजित्त। हुआ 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 है असुराज आज उद्ध्वित हमें इनकी मनों रंजिन का कोई उपाय सोचना चाहिए सेनापती भैयासुद स्वर्गाधी पती स्वयम्भू तारकासुद स्वर्ग की अपसराओं का निर्त्य देखकर प्रसन्न हो जाते हैं क्योंना हम असुराज की उद्ध्विता को समाप्त करने के लिए अपसराओं के निर्त्य का आयो जंग करें तुमने उचित परामर्ष दिया है जाओ और सर्ग अपसराओं को आज्यां दो कि शीक्री स्वर्ग राज सभा में उपसे थोकर असुराज का मनों रंजिन करें जो आई जुए नहीं कुछ वह सकता नहीं है नहीं है अजी आज्यकुकि आफिरत में नहीं कुछ को खिर्बू यादि पलशाली पुत्रों की मता होनी का आशिर बात दिया है आप उसे दूर रहकर दत्यमाद बिती के आशिवात को व्यार्थ कर रहे है स्वामी और इतना ही नहीं आप महान असुर जाती के उच्छों पविश्य को भी अंदगार में ढगें रहे हैं स्वामी अब तो आजाएए स्वामी दुखी मत हो शामुकी दुखी मत हो अज तुमने हमें हमारे कर्तव्य का स्मरण करवा दिया शामुकी शिर्व बुत्र के मिध्या भाई के कारण हम अपनी सुद्ध बुत्ध खो बैठे हैं उसी भय में उत्तेजित होकर हम लगभग अपने प्राण ही खो बैठते किन्तु केवल तुम्हारे भाग की के कारण केवल तुम्हारे भाग की के कारण शामुकी हम बच गए हैं हम जीवित बच गए शामुकी हम शीवित तुम्हारे पास आरे हैं हम शीवित तुम्हारे पास आरे हैं शामुकी हम शामुकी अरर्ण